अस्सलाम मैं हूं मोहम्मद अहसन अली और वेलकम है आप सबका हमारे इस चैनल में। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारे इस चैनल के ऊपर SEO plus content marketing से रिलेटेड एक कोर्स चल रहा है। तो उसमें जितने भी लेक्चर्स हो चुके हैं उनको आप लोग लाजमी से फॉलो कीजिए। इसमें मैंने काफ़ी टॉपिक्स को कवर किया है, राइट। अब हमारा सेक्शन जो कि हमने पिछली वीडियो में स्टार्ट किया है, सेक्शन टू, उसमें हम Content Writing की तरफ आगे बढ़े हैं। उस प्रीवियस वीडियो के अंदर हम लोगों ने डिस्कस किया था कि क्या ऐसे पॉइंट्स, क्या ऐसी स्ट्रेटजीज होती हैं जिनको माइंड में रखना है एक कंटेंट राइटर के लिए मस्ट होता है। तो अगर आप उन पॉइंट्स को फॉलो करेंगे तो आपका कंटेंट एक वैल्यूएबल बन सकेगा ईजीली, कोई आपको इससे इशू नहीं होगा। तो राइट, अगर आप लोग चाहते हैं कि एक अच्छे कंटेंट राइटर आप लोग बन के उभरें और एक अच्छी इनकम जनरेट कर सकें, क्योंकि कंटेंट राइटर की जो वैल्यू है वो डिमांड बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अगर आप अपनी वेबसाइट रन कर रहे हैं तो आपको भी कंटेंट तो मस्ट चाहिए ही चाहिए आपको, या कोई एड्स रन करना चाहते हैं आपको तब भी कंटेंट चाहिए होगा, या या इसके अलावा अगर आपकी वेबसाइट नहीं है तो आप फ्रीलांसिंग करके अपने Content Writing की सर्विस को सेल भी कर सकते हैं, जिससे आपको अच्छी अर्निंग भी होगी। तो इससे पहले लेकिन आपको ये है कि सीखना ज़रूरी है, क्योंकि आप काम जब तक सीखेंगे नहीं आपको इससे इतना बेनिफिट नहीं मिलने वाला, क्योंकि हम लोग लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म नहीं, हम लोग लॉन्ग टर्म वर्क कर रहे हैं। तो इस मज-, तो इस वीडियो में मज़ीद हम कुछ और टिप्स को भी डिस्कस करेंगे कि किस तरह से आप अपनी राइटिंग और मज़ीद इन्हांस करेंगे। तो आपने इस वीडियो को एंड तक देखना। तो अब हम चलते हैं अपने lecture की तरफ। So let's get started.
तो दोस्तों चलिए अब कुछ और टिप्स को हम डिस्कस करते हैं जो कि आपकी राइटिंग को एनहांस करने में हेल्पफुल साबित होंगी। सो आपने बहुत ही ज़्यादा तवज्जो से इन सबको समझना है, राइट। तो सबसे पहले यहाँ बात करते हैं शॉर्ट सेंटेंस की। देखिए, आपने जो कंटेंट को जो इस तरह से डिज़ाइन करना है अपने कि आपने short short paragraph, short sentences को आपने इसको यू, इसको यूज़ करके राइटिंग करनी है। और आप तकरीबन आप समझ लीजिए कि आप एक मैक्सिमम अगर आप वर्ड्स यूज़ करना चाहें एक सेंटेंस के अंदर, सॉरी एक पैराग्राफ के अंदर, तो आपने एक पैराग्राफ के अंदर तकरीबन हंड्रेड टू वन ट्वेंटी वर्ड्स को आप इसमें यूज़ कीजिए। देन उससे आपका जो आर्टिकल होगा वो ज़बरदस्त लुक वाइज अच्छा नज़र आएगा और बाकी रीडर के लिए भी ये आसानी होगी उसको समझना, और सॉरी उसको पढ़ने में रीडर को आसानी होगी। तो इस तरह अगर आप सेंटेंसेस के साथ, पैराग्राफ के साथ अपने आर्टिकल को लिखेंगे, देन ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल और हेल्पफुल होगा रीडर के लिए। तो आपने इस चीज़ को लाजमी फोकस करना है कि आपने एक साथ अच्छी खासी लाइंस नहीं लिखनी है, सेंटेंस वाइज, पैराग्राफ वाइज अपने कंटेंट को डिवाइड करना है। सेकंड नंबर पे यहाँ बात आ रही है अवॉइड जार्गन्स, एक्रोनियम्स, एटीसी।
तो देखिए असल में होता ये है कि आपने ऐसी टर्म्स को यूज़ नहीं करना है वहाँ पे अपने आर्टिकल में कि बहुत ज़्यादा हार्ड हो, यानी कि ऐसा ना हो कि कोई बंदा आपका आर्टिकल जो रीड कर रहा है उसको आपके वर्ड्स को समझने के लिए डिक्शनरी लेके बैठना पड़े। तो आपने सिंपल वे में अपना जो ना मतलब उसमें जो वर्ड्स यूज़ करने हैं आपने उनको, या तो अगर आपने कोई ऐसा वर्ड फॉर एग्जांपल कोई टर्म्स यूज़ करनी भी है, आपको ज़रूरत है वहाँ पे यूज़ करने की, तो आपने उस टर्म्स को अच्छे तरह से डिफाइन भी करना है आगे कि भाई इसका मतलब ये है, ताकि यूज़र के लिए कोई परेशानी का बायस ना बने। अगर ज़्यादा आप ऐसे बहुत टर्म्स वाली चीज़ें यूज़ करेंगे इसके अंदर अपने आर्टिकल में, तो यूज़र बाज़ औक़ात उस चीज़ मतलब वो आपके आर्टिकल से जा भी सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल से सर से गुजर रही हैं बातें, ऐसे आपने पॉइंट्स में डिस्कस शुरू करना शुरू कर दिए तो ये आपके आर्टिकल के लिए ठीक नहीं रहेगा। तो आपने कॉमन मैन को ध्यान में रखकर आर्टिकल लिखना है, राइट। उसके बाद आता है यूज़ एक्टिव वॉइस। देखें ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने जो ना जो आर्टिकल लिखना हो तो उसमें आपने ज़्यादातर एक्टिव वॉइस यूज़ करनी है। अब एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस तो आपको पता ही होगा। चलो आपको मैं यहाँ पे एग्जाम्पल देता हूँ। For example I will drive my car, ये हो गई एक्टिव वॉइस, सिंपल वे में डायरेक्ट वे में बात हो गई, I I will drive my car, right. अब इसका पैसिव वॉइस क्या बनेगा, the car will be driven by me. इस तरह के जो ये मतलब ये जुमला जो पूरा है ये बन गया पैसिव वॉइस। तो आपने इस तरह से सेंटेंस यूज़ नहीं करने, आपने जो सेंटेंस यूज़ करने हैं वो सिंपल वे में एक्टिव वॉइस ही यूज़ करनी है। ये एक्सपर्ट का बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपने जहन में रखना है कि अक्सर जो content writer expert expert writer जो हैं वो इस चीज़ पे लाजमी फोकस करते हैं। तो आपने अपने आर्टिकल में इस तरह से एक्टिव वॉइस यूज़ करनी है। एक्टिव वॉइस की मैंने आपको एग्जाम्पल दे दी है, राइट। फिर पॉइंट आता है turn complex topics in simpler way. यहाँ भी वही जार्गन से रिलेटेड है, जैसे कि आप अगर कोई ऐसा कॉम्प्लेक्स टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं तो आपने कोशिश ये करनी है कि उसको आपने सिंप्लीफाई कर, करना है ताकि रीडर के लिए उसको समझना आसान हो। क्योंकि देखें आपको पॉइंट ऑफ व्यू ये रख के कर चलना है कि आपने जो है कस्टमर को अच्छा एक्सपीरियंस प्रोवाइड करना है, देन उससे आपको बेनिफिट हर तरह से मिलेगा। और गूगल भी इस चीज़ को प्रेफर करता है कि उसके यूज़र का एक्सपीरियंस आपकी वजह से अच्छा होना चाहिए। तो इस चीज़ को लाजमी से आपने फोकस रखना है। देखें अगर आप फॉर एग्जांपल अब हम SEO करते हैं अपने आर्टिकल की, तो बाद औक़ात जैसे हमें उसमें कीवर्ड्स को प्लेस करना होता है, वो हम जब आगे जाके अभी उसको सीखेंगे भी ऑन पेज SEO के सेक्शन में, सो डोंट वरी। तो जब हम उसमें बाद औक़ात ऐसा लोग करते हैं कि उसमें कीवर्ड्स प्लेसमेंट के चक्कर में वो इतनी मतलब जहाँ जगह नहीं भी बन रही वहाँ पे भी इन कीवर्ड्स को प्लेस कर देते हैं। इससे क्या होता है, एक तो आपका जो पूरा आर्टिकल है बिल्कुल कॉम्प्लेक्स सिचुएशन तैयार कर लेता है। तो आपने इस तरह से नहीं करना, आपने सिर्फ, आपने सिर्फ SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल नहीं लिखना है। SEO तो हम करेंगे मस्ट है, लेकिन आपने सिर्फ SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से सिंपल आपने उसको बिल्कुल ऐसा नहीं कर लेना अपने आर्टिकल को आप सिर्फ लगे कि SEO के लिए लिख रहे हैं। आपने जो आर्टिकल लिखने का आपका जो पर्पज़ होना चाहिए वो आपके कस्टमर को देखकर होना चाहिए कि आप किस लिए लिख रहे हैं। बाकी आपने जो मैंने आपको जो बताया था इससे पिछले lecture में कि आपने जो जिन पॉइंट्स को जहन में रखना है कि आपने आर्टिकल जो लिखना शुरू करना है तो आपने ये तो जहन में बिठाना है कि आपने लिख क्यों रहे हैं, आपको इससे क्या गेन करना है, राइट। तो इन सब चीज़ों को जब आप देख के आप इसको आगे फॉलो करेंगे तो आप कस्टमर को अच्छा एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर सकेंगे जो कि प्रायोरिटी है, राइट। उसके बाद पॉइंट आता है स्टे ऑन पॉइंट। आपने देखें एक पॉइंट में रहकर ही आर्टिकल को लेके चलना है आगे। ऐसा नहीं कि आप एक पैराग्राफ में कुछ और बात कर रहे हैं तो सेकंड पैराग्राफ में आपने बात ही बिल्कुल अलग कर दी है। तो आपने बिल्कुल अपने टॉपिक से हटना नहीं है, सिंपल वे में आपने टू द पॉइंट रहकर ही आर्टिकल को लिखना है ताकि यूज़र का जो है ना वो अटेंशन डाइवर्ट ना हो। तो आपने इसका ख्याल रखना है कि अगर हमने थोड़ी भी बीच में भी आगे पीछे कर दिया सिलसिला ऐसा, तो कंटेंट आपका पूरा जो रीडर रीड नहीं कर, कर सकेगा और आपको जो उससे बेनिफिट लेना चाहते हैं वो आप नहीं ले सकेंगे। सो आपने टू द पॉइंट ही रहकर इन पे वर्क करना है याद से। अब देखें इसके बाद जो पॉइंट आता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अक्सर जो Content Writing स्टार्ट में जो बिल्कुल न्यूबी होते हैं वो ऐसी मिस्टेक करते हैं। वो क्या करते हैं, पहले आप ये देख लीजिए, पहले point address to one person. वो लोग क्या करते हैं कि जो कंटेंट लिख रहे हैं तो वो क्या चीज़ सोच कर लिखते हैं कि भाई हमें उनको मतलब उनके जो कंटेंट को बहुत सारे लोग पढ़ रहे हैं, यानी जैसे पूरे एक मजमे से वो खिताब कर रहे हैं, एड्रेस कर रहे हैं, पूरे लॉट्स ऑफ पीपल के, लॉट ऑफ पीपल के एक साथ आप वो बैठे हुए लोग, उनसे आप अगर एड्रेस कर रहे हैं तो आपने ऐसा नहीं करना है। आपने एक ही बंदे को, एक ही पर्सन को मुखातिब करके अपने कंटेंट को लिखना है। जैसे कि अब जाहिर सी बात है एक वक्त में इसकी वजह बताता हूँ, इसकी वजह क्या है। होता क्या है, जाहिर सी बात है आप जो आर्टिकल आप लिख रहे हैं तो आपका आर्टिकल जो रीडर पढ़ रहा है तो उस वक्त तो एक ही बंदा ना, यानी कि आर्टिकल पढ़ने वाले रीडर को ये लगना चाहिए कि आप वो जो आर्टिकल बंदा पढ़ रहा है वो समझें उसी के लिए ही लिखा गया है। वो, वो उस वक्त फर्स्ट पर्सन है, वो अकेला बंदा है जो आर्टिकल रीड कर रहा है। वो तो ये ऐसा नहीं कि उस वक्त एक सारा पूरा मजमा आपका आर्टिकल रीड कर रहा है। वो अलग बात है कि आपके जो आर्टिकल जाहिर सी बात है काफ़ी लोग रीड करेंगे, लेकिन उन सब के लिए वो एक सिंगल सिंगल आर्टिकल उनका अपने लिए, अपने लिए साबित होगा। तो आपने इस चीज़ को बहुत अच्छी तरह से ध्यान में रखना है कि आपने इस तरह से इस टोन को यूज़ करते हुए आपने आर्टिकल लिखना है कि जैसे आप सिर्फ एक बंदे से मुखातिब होकर काम बात कर रहे हैं, एक बंदे के लिए आप उसको सोल्यूशन बता रहे हैं यू के लिए, इस तरह से सबके लिए आपने एक साथ सोल्यूशन बताने का नहीं करना सिलसिला। उम्मीद है ये बात आप बिल्कुल समझ गए होंगे अच्छे तरीके से कि आपने टू द पॉइंट रहकर और एक पर्सन को मुखातिब करके ही आपने अपना आर्टिकल लिखना है। तो ये कुछ मेन टिप्स हैं जिनको भी मैंने डिस्कस किया यहाँ पे। देखिए असल में जो है ना आप लोग बेफिक्र हैं, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि भाई हम लोग अभी यानी कि प्रैक्टिकल वर्क की तरफ कब बढ़ेंगे। ये देखें मसला ये है कि आप प्रैक्टिकल वर्क पे डायरेक्ट हम नहीं जा सकते। जाहिर सी बात है आपको फॉर एग्जांपल कुछ पता ही नहीं कि आपने लिखना है, कि आपने सोचा ही नहीं है, सोचे बगैर आप बस डायरेक्ट लिखना शुरू कर देंगे तो आप सोचें आपके साथ क्या होगा। तो इसलिए हम पहले उन सब चीज़ों को देखेंगे, उन सब चीज़ों को यूटिलाइज़ करेंगे जो हमें मेन बिल्कुल स्टार्ट में हमें चाहिए आर्टिकल लिखने से पहले। जब हम उन सबको समझ जाएंगे अच्छे तरीके से, देन हम ईजिली बस आर्टिकल को उसके ज़रिए हम बिल्कुल रेडी कर सकेंगे। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं प्रैक्टिकल वर्क को, जो कि हम रिलेटेड होगा हमारा कुछ गूगल के एडवांस कमांड्स को लेकर। अब यकीन करें वो कमांड बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि हमने जो नॉर्मल तो गूगल पे हम जाकर सर्च करते हैं जिस तरह से, वैसा ये काम नहीं होगा क्योंकि आप लोग अब एडवांस लेवल पर आ चुके हैं। तो अब जिस तरह से एक कंटेंट राइटर को रिसर्च करनी चाहिए उस तरह से हम रिसर्च करेंगे। अब कुछ एडवांस कमांड, एडवांस कमांड्स किस लिए होंगी, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि उससे आपका टाइम जो है वो बचेगा। हमें टाइम बचाना है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हमने जो है एक आर्टिकल के ऊपर ही हमने पाँच छः दिन ही लगा दिए। तो हमने टाइम को बचाना, टाइम को हमने अपने यूटिलाइज़ करना होगा अच्छे से, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से। तो इसलिए हम उन पॉइंट्स को, उन कमांड्स को यूज़ करेंगे। देन हम कुछ प्लेटफॉर्म को भी डिस्कस करेंगे जिनके ज़रिए आप लोग रिसर्च कर सकते हैं अच्छे तरीके से। सो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो भी बहुत ज़्यादा आपके लिए इन्फॉर्मेशनल होने वाली है। सो अगर ये वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगी है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए और उन लोगों तक ज़रूर पहुंचाइए जिसको इसकी नीड, जिन लोगों को इसकी नीड है, राइट। तो शेयर सब्सक्राइब इसको ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।